ये जन्ता पार्टी का एजंडा बहुत स्पस्ट है और वो एजंडे के आधार पर हमें बहुमत मिला है 2019 में ही ये बिल संसत के दोनों सदनों ने पार कर दिया उसके बाद कोविड के कारण थोड़ा लेट हुआ अब टाइमिंग का क्या महत्व है सरकार ने अपनी विल चुने जाने से पहले अभीव्यक्त कर दी है चुनने के बाद फ़स्ट प्राविर्टी में पहले ही साल में दोनों सदनों से इस कानून को मानेता मिल गई है रूल्स फॉर्मालिटी है अब टाइमिंग का या पॉलिटिकल गेन या लॉस का सवाल नहीं है अब विपक्स तुरुष्टी करन की रादनीती करकर एपीस्मेंट की पॉलिटिक्स करकर वाट बेंक को कॉंसल्डेट करना चाहता है मैं उनको विननती करना चाहता हूं कि आप एक्सपोज हो चुके हो यह मत करिये पूरे देश की जनता जानती है कि यह इस देश का कानून है और इस चार साल में मैं कम से कम 41 बार बोला हूं कि यह होगा चुनाओ के पहले होगा अब क्या मतलब है टाइमिंग का सवाल करने का पर इतने साल तो हुआ नहीं ना 2019 के बाद अब हुआ है स्मिता जी मुझे एक बात बताईए वील ओफ लेजिस्लेटर वील ओप गवर्मेंट बिल से प्रगठ होता है या रूल से प्रगठ होता है ओब्यस्ली बिल से रूल व्यावस्ता करता है जो करने में पहले कोविड के कारण और बाकी सारे पोलिटिकल इस्यूस के कारण लेठ हुआ मगर कब से नागरिकता मिलेगी तो 2014 के पहले से वो थमरूल वही का वही है आज क्या फर्क पड़ गया है बताईए भारतिय जनता पार्टी के लिए पोलिटिकल घेन का मुद्दा नहीं है भारतिय जनता पार्टी के लिए हमारे नेता नरेंदर मोदी जी के लिए अफगानिस्तान पाकिस्तान और बंगलादेश से आये हुए करोडो सरनार्थियों को उनका अधिकार देने का मुद्दा है उनकी वेदना से मुक्ति दिलाने का मुद्दा है और उनकी तीन पीडी को नियाए देने का मुद्दा है जो कॉंग्रेस पार्टी ने कभी नहीं दिया आप कह रहे हैं करोडो लोग यहां आएंगे लेकिन ये political नहीं है मतलब आपको कोई political फाइदा नहीं होगा लेकिन जो विपक्ष है वो कहती है कि आप एक नया vote bank बना रहे हैं BJP एक नया vote bank बना रही है अपने लिए देखिए विपक्ष को और कोई काम नहीं है उन्होंने तो surgical strike और air strike को भी बताया कि आपका political फाइदा है तो क्या हम terrorism पर करदम नहीं उठाये इन्होंने 370 को भी बताया कि ये आपके political फाइदे के लिए कर रहे हैं हम 1950 से कह रहे हैं कि हम 370 को हटाएंगे उनका history है जो बोलते है वो करते नहीं है मोधी जी का history है जो भार्तिय जनता पार्टी ने कहा है नरेंद्र मोधी ने कहा है वो पत्थर की लकिल है मोधी की हर guarantee पूरी होनी है 2019 में आपने ANI को इंटर्व्यू में कहा था कि जो हिंसा हुई थी उस वक्त CA के कारण जो हिंसा हुई थी उस वक्त आपने कहा था या सरकार जो है उसको अलग कर पाई है सुमिता जी दर्मियान में मैंने कहा 41 टाइम 41 बार अलग-अलग मंचों से इसके बारे में मैंने डीटेल बात करी है कि इस देश के अलसंख्यप माइनोरिटी या तो किसी और व्यक्ति को डरने की जरूरत नहीं है क्योंकि CAA में किसी की नागरिक्ता लेने का प्रावधानी ही नहीं है CAA सिर्फ और सिर्फ तीन देश अफगानिस्तान पाकिस्तान और बांगला देश से हिंदू सीक बाउद क्रिश्चन और पार्सी जो जैन और पार्सी सरनार्थ ही आये है इनको उनका अधिकार देने का कानून है नागरिक्ता देने का कानून है जिससे इनके जिवन की वेदनाओं को हम कम कर पाए मैं बाकी religions के बारे में बाद में आती हूँ पहले muslimान समुझाए के बारे में क्योंकि चाहे उवेसी साब हों, चाहे ममता बैनर जीओं, और फिर बहुत से विदेशी मीडिया जो है, वो भी कह रही है, it's an anti-Muslim law, because आप मुसल्मानों को नहीं शामिल कर रहे हैं, तो वो क्राइटीरिया ही है कि मुसल्मान नहीं होने चाहिए, ऐसा नहीं है, आप इस law को isolation में नहीं दे सकती, इस देश का इकितियास है, 15 अगस्त 1947 को देश का विभाजन हो गया, देश तीन हिस्सों में बढ़ गया, वो background है, भारतिय जनसंग, भारतिय जनता पार्टी हमेशा विभाजन का विरोध किया, हम कभी सहमत नहीं थे, इस देश का विभाजन धर्म के आधार पर हो नहीं नहीं चाहिए था, मगर उस वक्त किया गया, जब धर्म के आधार पर आप विभाजन करते हो, और वहां जो अल्प संक्यक है, उस उन लोगों पर धेर सारे अत्याचार हो, धर्म परिवर्तन कराए जाए, इनकी महिलाओं को अपमानित किया जाए, वो मा, बेहन, काट चल रहे है, अभी जहाँ है, वहां रहे जाए, बाद में जब कभी भी भारत में आएंगे, आपका स्वागत है, परन्तु बाद में इलेक्रोल पोलिटिक्स चालू ही, वोट में की रादनेती चालू ही, एपीसमेंट के कारण वो वादा कॉंग्रेस पाटी ने कभी प इंडिया, पर पार्सी और इसाईयों को ला सकते हैं, वो जो रिलिजन्स हैं, तो अगर आप पार्सी और इसाईयों को ला सकते हैं, तो मुसल्मानों को क्यों नहीं? दिखे, मुसलिम अबादी के लिए ही वो हिस्सा भारत का भाग नहीं है, वो बुमी इसलिए दे दी गई थी, फिर तो हर देश से अव्यास्ता से जो आना चाहिए इसके लिए भारत के दरवाजे खोड लो, भारत कहां बतता है, अखंड भारत के जो लोग हिस्सा थे और ज समिता जी आप आकड़ी की गहराई में जाईए, जब विभाजन हुआ, तब पाकिस्तान में 23 प्रतिसत हिंदू थे, हिंदू और सीख थे, अच 3.7 प्रतिसत बच गए, कहां गए सारे, इतने सारे तो यहां आए नहीं, धर्म परवरतन हुआ, अपमानित किया गया, दोयम दरजे के नागरिक के नाते इनको रखा गया, कहां जाएंगे और लोग, क्या देश इसका विचार नहीं करेगा, देश की पर्लामेंट इसका विचार नहीं करना चाहिए, इसमें एहमदी है, परोश भी है, मैं बंगलादेश की बात करता हूँ, 1971 में हिंदो का प्रतिसत, 22 मैं 51 की बात कर रहा हूं, बंगलादेश की 51 के आंकड़े हमारे पास हैं, 2011 की जन्गर्णा में वो 10 प्रतिसत रहे गए, कहां गए हो लोग, अफगानिस्तान, 1992 के पूर्व, 1992 के आंकड़े मेरे प्रासुब लगभग, लगभग, दो लाग सीख और हिंदू थे, और आज करीब करीब 500 बच गए हूं, क्या ही इन लोगों को अपनी बिलीप से जिने का अधिकार नहीं है, वो जब भारत एक था, तब हमारे ही थे, हमारी ही भाई है, हमारी ही बेन है, हमारी ही माता है, अगर यही थियोरी को आप अपना लो, तो पार्टिसन के बाद इतने सारे को क्यों लिया, उसका भी तर्क नहीं है फिर तो, तो वो ही मैं पूछूँगी, कि आपने कहा कि धर्म के अधार पर दूसरा मुल्क बना, वहां पर शिया और एहमदी, बलोच, ये भी तो प्रताड़ित हैं वहां पर, देखे, वो प्रताड़ना आंकडों के अधार पर इत या एहमद या वो तो छोड़िये, मुसल्मान को भी अधिका रहे हैं अप्लिकेशन करने का, हमारे सम्वाजदान ने रास्ता खोला है, वो अप्लिकेशन करकर, रेफ्यूजी के तौर पर नहीं, नागरिक्ता लेने के लिए अपलाई कर सकते हैं, भारत सरकार इनकी भारत क सुरक्षा और भारत की बाकी सारी चीजों को देखते हूं, उसका नेने करेगी, रास्ता किसी के लिए बन नहीं है, यह स्पेशियल एक्ट इसलिए बनाया है, कि यह किसी भी वैद डॉक्यूमेंट के बगर सरण में आये हैं, बॉर्डर क्रॉस करकर आ गए हैं, तो अब आ अब वो ना नागरिक है, ना माइगरेंट है, ना रेफ्यूजी है, क्या बन जाते हैं? देखे, मैं आपको बताता हूं, जिनके पास दस्तावेज नहीं है, इसका रास्ता हम बाद में ढूंडेंगे, परन्तु जिनके पास दस्तावेज है, वो मेरे एक रभ हंदाज से अपिल करता हूं, आप आराम से करिए, एप्लिकेशन देश की सभी भासाओं में है, आपकी भासा में आप डाउनलोड कर सकते हो, एप्लिकेशन कर सकते हो, और आपकी समय की अनुकुलता से भारत सरकार आपको इंटर्वी के लिए बुलाएगी, और डोकुमेंट की हो गए हिंदुस्तान में, पंदरा अगस्त दोजार उन्निसो सैतालिस से लेकर, 31 डिसमबर दोजार चोदा तक, जो भी आये हैं, वो और उनके बच्चों का भारत में स्वागत है,